Hello guys, welcome to my channel. दोस्तों, आज मैं आपको दिल और दिमाग की कहानी के बारे में बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, मैंने कई सारी मोरल कहानियाँ पढ़ी है, आपने भी पढ़ी होगी, लेकिन कुछ मोरल कहानियाँ ऐसी होती है जो बेहद खास होती है, क्योंकि वह हमारे खुद के बारे में होती है। आज ये मोरल कहानी भी आपको वही एहसास दिलाने वाली है, इसलिए इसे बहुत ध्यान से पढ़िएगा। एक शहर के पास एक jungle था जहां दो भिखारी रहा करते थे, क्योंकि उनके पास रहने के लिए कोई घर नहीं था, इसलिए jungle को ही उन्होंने अपना घर बना लिया था। किसी इंसानों के घर के पास रहने पर वो उन्हें वहां से हटा दिए देते, इसलिए उन्होंने जानवरों के घर यानी कि jungle में ही अपना मुनासिब समझा। स्वाभाविक रूप से वे दुश्मन की तरह एक दूसरे को देखते थे, क्योंकि वे एक ही पेशे में थे और दोनों में एक दूसरे से ज़्यादा भीख के पैसे जुटाने की प्रतिस्पर्धा थी। दोनों भिखारियों में से एक अंधा था और एक लंगड़ा था, और वे हमेशा अपने ग्राहकों यानी कि भीख देने वाले लोग को लेकर झगड़ते रहते थे। आप नहीं जानते कि भिखारी आपके बारे में क्या बातें करते हैं। उनके अपने ग्राहक हैं, उनके अपने क्षेत्र है। वे दोनों भिखारी लगातार लड़ रहते थे। उन्हें एक दूसरे के कारण बड़ा संघर्ष और प्रतिस्पर्धा करनी पड़ती थी भीख मांगने में, इसलिए वो दोनों भिखारी सालों से दुश्मन थे। ये दुश्मनी ऐसे ही चलती रहती, लेकिन एक दिन jungle में आग लग गई। अंधा भिखारी चलने और दौड़ने में पूरी तरह सक्षम था, लेकिन यह उनके लिए खतरनाक था, कारण वह देख नहीं पा रहा था कि वह सही दिशा में जा रहा है या नहीं। लंगड़ा आदमी सब देख तो सकता था, लेकिन अपने आप नहीं चल सकता था। वो आग को तेजी से अपनी तरफ बढ़ते हुए देख रहा था, लेकिन बेबस था, वहां से हिल नहीं पा रहा था। आग इतनी तेज से तेजी से फैल रही थी कि और हवाएं इतनी तेज थी, लेकिन वह देख सकता था कि अभी भी बाहर निकलने की संभावना थी। कुछ स्थान ऐसे थे जहां आग अभी तक नहीं पहुंची थी, लेकिन जल्द ही आग वहां पहुंच सकती थी। जल्द ही वे हर तरफ से आग से घिर जाएंगे। वे दोनों अपना सारा निरोध, प्रतिस्पर्धा भूल गए। यह लड़ने का समय नहीं था, यह एक होने का समय था। और उस अंधे ने लंगड़े को अपने कंधे पर उठा लिया और वे एक शरीर की तरह काम करने लगे। अब उनकी आंखों थी और उनके दोनों पैर थे। लंगड़ा आदमी देख सकता था और निर्देशित करता कर सकता था कि उन्हें कहाँ भागना है, तेज या धीमे, और किन दिशाओं से बचना है। और अंधा लंगड़े को कंधों पर उठाकर दौड़ने का में सामर्थ्य था। वे बिना घायल हुए jungle से बाहर आ गए।
तो ये यह प्राचीन कहानी आपके दिमाग और आपके दिल के बारे में है। आपका दिल देख सकता है लेकिन कह नहीं सकता, आपका दिमाग कह सकता है लेकिन देख नहीं सकता। यदि आप अपने दिल और दिमाग को अपने प्रेम और तर्क को करीब लाने में सक्षम है, अपने अनुभव और अभिव्यक्ति को करीब लाने में सक्षम है, तो शायद मन भी कुछ महत्वपूर्ण कह सकता है। यह पूर्ण नहीं हो सकता है, यह संपूर्ण अभिव्यक्ति नहीं हो सकता है, लेकिन यह सही दिशा में एक संकेत हो सकता है। मैं ऐसा नहीं कहता कि दोनों के साथ आने से गलतियां नहीं होगी, लेकिन उतनी नहीं होगी जब वे अलग अलग रहते हुए होती थी। तो दोस्तों, ये छोटी सी मोरल कहानी आपको अच्छी लगी हो तो ये चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि आगे ऐसी ही मज़ेदार स्टोरी आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो thanks watching for Chirag Vora update channel.